नमस्कार दोस्तों दोस्तों विटामिन ई टेस्ट को टोकोफेरोल या अल्फ़ा टोकोफेरोल टेस्ट के नाम से भी जाना जाता है और ये टेस्ट खून में विटामिन ई के स्तर का पता लगाने के लिए किया जाता है। विटामिन ई हमारे शरीर में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ये प्रतिरक्षी कार्यों को बढ़ावा देता है और शरीर से हानिकारक एंटीजन को हटाने में मदद करता है। ये लाल रक्त कोशिकाओं के उत्पादन में मदद करता है और खून के थक्के जमने से भी रोकता है। विटामिन ई की आहार में बताई गई मात्रा वयस्कों के लिए 15 मिलीग्राम प्रतिदिन और बच्चों के लिए 6 से 15 मिलीग्राम प्रतिदिन है। मनुष्य में इसकी कमी से कोई बीमारी दुर्लभ ही मानी जाती है। असामयिक शिशुओं और कुअवशोषण की स्थिति में इसकी कमी से बीमारी हो सकती है। हालांकि गर्भवती महिलाओं में विटामिन ई की कमी से हाइपरटेंशन, प्लेसेंटा यानी कि गर्भनाल का टूटना, मिसकैरेज या समय से पहले जन्म जैसी स्थितियों का खतरा बढ़ सकता है। दोस्तों बात की जाए कि विटामिन ई टेस्ट किस लिए किया जाता है तो विटामिन ई या टोकोफेरोल टेस्ट कुछ चीज़ों के लिए किया जा सकता है, जैसे कि असमय जन्मे शिशुओं में विटामिन ई का स्तर जानने के लिए, किसी व्यक्ति में ये जानने के लिए कि उसे पर्याप्त विटामिन ई की मात्रा मिल रही है या नहीं, शरीर द्वारा अवशोषित हो रहे विटामिन ई का स्तर जानने के लिए, ब्राउन बाउल सिंड्रोम की जांच के लिए और उन लोगों में पोषण का स्तर जानने के लिए जिन्हें लंबे समय से नसों के द्वारा यानी कि इंट्रावेनस द्रव पोषण दिया जा रहा है। विटामिन ई की कम मात्रा लेने से और कम अवशोषण होने से विटामिन ई की कमी हो जाती है और इसके लक्षणों की बात करें तो उसमें है चलते चलते संतुलन बिगड़ना, दिमाग में आने जाने वाले संकेतों की गति धीमी होना यानी कि स्लोअर रिफ्लेक्सेस, दिखाई देने से संबंधित समस्या होना, मांसपेशियों में कमजोरी होना। और विटामिन ए के सामान्य से अधिक स्तर होने से आपको कुछ और भी स्थितियां हो सकती है, जैसे कि जी मिचलाना, दस्त होना या फिर थकान होना। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि विटामिन ई टेस्ट की तैयारी कैसे करें। तो इस टेस्ट के लिए आधे दिन 12 से 16 घंटे तक भूखे रहने की सलाह दी जाती है। बात की जाए कि विटामिन ई टेस्ट कैसे किया जाता है तो ये एक सामान्य टेस्ट है जिसमें एक सुई की मदद से खून के सैंपल लिए जाते हैं। आपसे लेटने को या बैठने को कहा जा सकता है और मुट्ठी बनाने को कहा जाएगा। डॉक्टर आपकी बाह पर एक रबर बैंड बांध देंगे ताकि नस ढूंढने में आसानी हो। नस मिलने पर खून निकालने वाली जगह को साफ़ किया जाएगा। सैंपल लेने के लिए नस में सुई लगाई जाएगी। पर्याप्त सैंपल मिल जाने पर सुई निकाल दी जाएगी और उस जगह पर बैंडेज लगा दी जाएगी। आपसे इंजेक्शन वाली जगह को हल्का सा दबाने को कहा जाएगा ताकि रक्त का प्रवाह रुक जाए। विटामिन ई टेस्ट के परिणाम तीन से पाँच दिन में आ जाते हैं और इस टेस्ट से जुड़े छोटे से खतरे हैं जिनमें हल्का सा नील पड़ना और खून निकालते समय हल्का सा दर्द हो सकता है। हालांकि ये लक्षण जल्द ही गायब हो जाते हैं। दोस्तों बात की जाए कि विटामिन ई टेस्ट के परिणाम और नॉर्मल रेंज क्या होती है, इसके सामान्य परिणामों की बात करें तो बच्चों में विटामिन ई की सामान्य वैल्यू तीन से लेके अठारह दशमलव चार माइक्रोग्राम प्रति मिलीलीटर होती है और ये वैल्यू वयस्कों में पाँच दशमलव पाँच से सत्रह माइक्रोग्राम प्रति मिलीलीटर तक है। इसके असामान्य परिणाम की बात करें तो विटामिन ई के कम स्तर इस बात का संकेत देते हैं कि व्यक्ति के शरीर में विटामिन ई का अवशोषण कम हो रहा है और ये कम मात्रा में लिया जा रहा है। डॉक्टर इसकी कमी का पता लगाने के लिए कुछ और भी टेस्ट करवाने के लिए कह सकते हैं। विटामिन ई का कम स्तर कुछ कारणों से हो सकता है, जैसे कि सिस्टिक फाइब्रोसिस। ये पाचन तंत्र और फेफड़ों से संबंधित एक आनुवंशिक विकार है। क्रॉन डिजीज़, जो कि एक गंभीर बाउल डिजीज़ है जो जठरांत्र पथ को प्रभावित करती है, और लिवर रोग। लंबे समय से विटामिन ई का कम स्तर एटेक्सिया यानी कि नस या ब्रेन डैमेज के कारण शरीर का असंतुलित होना और समन्वय का बिगड़ना, और न्यूरोपैथी यानी कि गिलेन बेरे सिंड्रोम का एक प्रकार है जिसमें ज्ञान इंद्रियां काम नहीं करती और शरीर के भाग में कुछ भी महसूस नहीं होता, तो न्यूरोपैथी नामक स्थितियों का ये कारण बन सकता है। विकसित देशों में विटामिन ई की गंभीर कमी लिपिड के अवशोषण संबंधी विकार से जुड़ी होती है। विटामिन ई के उच्च स्तर विटामिन के के कार्यों जैसे कि रक्त जमाव में रुकावट बन सकता है और इसीलिए ऐसे मामलों में सप्लीमेंट द्वारा विटामिन ई कम लेना चाहिए। डॉक्टर विटामिन ई का स्तर कम करने के लिए आपको कुछ दवाएं दे सकते हैं। दोस्तों, टेस्ट के रिजल्ट और व्यक्ति के लक्षणों के आधार पर ही उचित निदान किया जाना चाहिए। ये जानकारी पूरी तरह से शैक्षिक दृष्टिकोण से दी गई है और ये किसी भी तरह से डॉक्टर की चिकित्सकीय सलाह का विकल्प नहीं है। तो दोस्तों, आज की इस video में बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को ज़रूर क्लिक कर लें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thanks for your time.